नमस्कार, मैं doctor Abhishek Raj, consultant medical oncology, haematology and bone marrow transplant, Aakash healthcare super speciality hospital, Dwarka, new Delhi में कार्यरत हूँ। अब हम जानेंगे Autologous Bone Marrow Transplant का procedure क्या होता है। तो सबसे पहले हमें मरीज को सिलेक्ट करना होता है। अब सिलेक्शन जो होता है it is based on certain criterias कि मरीज की एज क्या है। बहुत एल्डरली लोगों को हम Bone marrow transplant generally नहीं करते हैं। मरीज को कोई और बीमारियां हैं या नहीं, जैसे डायबिटीज़, प्रीवियस हार्ट बीमारी, हाइपरटेंशन और any other medical illness. And how fit is the patient. अगर पेशेंट फिट नहीं है तो वो उसको ट्रांसप्लांट करना मुश्किल होता है। अब इसके procedure के बारे में जानते हैं। मरीज को हम एडमिट करते हैं और मरीज को हम कम से कम पाँच से छः दिन तक चमड़ी के नीचे का एक इंजेक्शन देते हैं, जिससे कि उसके बोन मैरो के स्टेम सेल मोबिलाइज होके उसके ब्लड में आ जाएं। फिर जैसे ब्लड डोनेट करता है मरीज़, उसी तरह मरीज़ को हम ब्लड बैंक में ले जाते हैं और एफेरेसिस रूम में जाके हम उनके ब्लड से लगभग 300 ml blood निकालते हैं और उससे स्टेम सेल को हम हार्वेस्ट कर लेते हैं। उसके बाद मरीज को हाई डोज कीमोथेरेपी दिया जाता है। वो हाई डोज कीमोथेरेपी मरीज के कैंसर सेल्स को नष्ट करता है, उसके बीमार बोन मैरो को नष्ट करता है और उसके तुरंत बाद हम मरीज के अंदर से निकाला हुआ स्टेम सेल हम वापस से उसके अंदर डाल देते हैं। स्टेम सेल के अंदर ये प्रॉपर्टी होती है कि वो बोन मैरो के सारे सेल्स को वापस से बना सके। इस प्रक्रिया में लगभग दो से तीन हफ्ते लगते हैं और उस दौरान मरीज को यहाँ पे एडमिट होकर रहना पड़ता है। अब बोन मैरो की प्रक्रिया होने के बाद मरीज को जब दो हफ्ते तीन हफ्ते रहता है तब उसमें उसको कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी होते हैं, जैसे कि खून की कमी हो जाना, टीएलसी कम होता है तो मरीज को इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है, जिस टाइम पे उसको एंटीबायोटिक्स वगैरह की ज़रूरत पड़ सकती है। प्लेटलेट कम हो सकते हैं, जिसके लिए प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ सकती है। मरीज को इन्फेक्शन होता है तो एंटीबायोटिक चाहिए होता है। मरीज के मुंह में छाले हो जाते हैं, मरीज को डायरिया हो सकता है। But after two to three weeks patient के ब्लड काउंट्स बढ़ने लगते हैं, उसके मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं और मरीज डिस्चार्ज के लिए फिट हो जाता है। जनरली हम मरीज़ों को ये रिकमेंड करते हैं कि डिस्चार्ज होने के बाद लगभग दो से तीन हफ्ते और सेम शहर में रहें, सो that कि कोई कॉम्प्लिकेशन आती है तो वो डॉक्टर से तुरंत मिल सकें। उसके बाद मरीज पूर्णतया स्वस्थ हो जाता है, अपने नॉर्मल रूटीन पे काम पे जा सकता है।